Colour blind peoples के लिए हमने इससे पहले दो वीडियो और भी बनाए थे जो उनके job के कंसर्न में थे कि अगर वो कहीं अप्लाई करते हैं और वहाँ पर वो डिसक्वालीफाई हो जाते हैं तो ऐसे में वो क्या करें। कलर ब्लाइंड के साथ में ये समस्या रहती है कि जहां उन्हें कुछ कलर्स नहीं दिखाई देते हैं और जब वो गवर्नमेंट job में अप्लाई करते हैं तो कुछ ऐसे job हैं जहां पर आंखों की जांच होती है और उसमें कलर विज़न की जांच की जाती है। ऐसे में अगर आप डिसक्वालीफाई हो जाते हैं तो जहां आपने इतने साल उस फील्ड में जाने के लिए जो तैयारी की थी वो सब बेकार हो जाती है। तो ऐसे में आप क्या कर सकते हैं, इसके संबंध में हमने एक वीडियो बनाया था कि आप कहाँ कहाँ कंप्लेंट कर सकते हैं, ऐसे में आप केस कहाँ करेंगे, इसके बारे में भी हमने एक वीडियो बनाया था। दोनों वीडियो के लिंक इस आई बटन में है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप इस आई बटन को क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। अब बात आती है कि इसके बाद कि अगर मान लीजिए कुछ Cases में कुछ पॉजिटिव वर्डिक्ट अगर कोर्ट के हैं, यानी कुछ पॉजिटिव रिस्पांस अगर मिले हैं कोर्ट की तरफ से, तो क्या अगर सेम फील्ड में आप अप्लाई कर रहे हैं तो क्या आपको कोर्ट केस करना चाहिए या फिर उसमें आपको क्या बेनिफिट मिलेगा, तो इस संदर्भ में हम आज बात करेंगे। तो मैंने पिछली बार आपको बताया था कि मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको वो वेबसाइट का नाम बताऊंगा जिसमें आप ये फाइंड कर सकते हैं कि अगर आप कलर ब्लाइंड हैं और आपने जिस भी विभाग में job के लिए अप्लाई किया था और आप डिसक्वालीफाई हो गए हैं, तो आपको ये पता करना है सबसे पहले कि आप जैसे क्या किसी और ने भी पहले केस कर रखा है। अगर कर रखा है और उसका जो वर्डिक्ट है, जो कोर्ट का जो डिसीज़न है, अगर वो आपको मिल जाता है, चाहे वो भारत के किसी भी स्टेट में हो, तो वो आपके लिए एक पॉजिटिव चीज़ बन जाती है, क्योंकि आप जिस स्टेट में रहेंगे आप वो रिज़ल्ट वहाँ से पिक करके अपनी कोर्ट में, अपने स्टेट की कोर्ट में उसको दिखा सकते हैं और उसके आधार पर एक पॉजिटिव वर्डिक्ट कोर्ट का ले सकते हैं और शायद इस आधार पर आपको आपका job भी मिल जाए। तो इसलिए अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये job आपको नहीं मिल रही है तो अब आप इसके लिए केस फाइल करेंगे, तो मैं आपको बता दूं कि जो एक वेबसाइट है जिस पर आपको पूरे भारत में जहां पर भी जिस भी तरीके के Cases हैं वो सारी डिटेल उस वेबसाइट पे आपको मिल जाएगी। उस वेबसाइट का नाम है, आपको सीधा गूगल पे जाना है और वहां पर टाइप करना है www.casemine.com। उसकी स्पेलिंग आप स्क्रीन पर देख लीजिए, यही उसकी स्पेलिंग है और कुछ इस तरीके का उसका लोगो भी आपको दिख जाएगा। इसमें आपको करना यह है कि वहाँ पर इस वेबसाइट को खोलना है और उसमें अपना इसको लॉगिन करना है, उसके लिए रजिस्ट्रेशन करना होगा जो आप जानते ही हैं, नॉर्मल है। उसके बाद जो सर्च ऑप्शन होता है उसमें आप अपनी job की जो कैटेगरी है वो डालेंगे सर्च ऑप्शन में, या फिर जिस डिपार्टमेंट में आपने job किया था जिसमें आप डिस्क्वालीफाई हुए हैं वो डालेंगे। तो वहाँ से कोरिलेट होकर जो कीवर्ड्स होते हैं एक तरीके से, तो कीवर्ड्स को फाइंड आउट करके वहाँ से जो भी जिस भी व्यक्ति ने उस तरीके का केस फाइल किया वो वहाँ से लिस्ट नीचे से आ जाएगी और वहाँ से आप उसको ढूंढ सकते हैं। तो ये तरीका इस वेबसाइट से आपको केस को ढूंढने का मिल जाएगा, और जिससे कि अगर आपसे पहले किसी व्यक्ति ने सेम कैटेगरी में डिस्क्वालीफाई होने पर अगर केस किया है कोर्ट में कहीं से भी भारत में, तो वो वर्डिक्ट कोर्ट का क्या रहा उस जगह उस स्टेट में, तो उस आधार पर भी आप कोर्ट में जा सकते हैं और फिर उसी आधार पर अपने केस को भी आगे बढ़ा सकते हैं। साथ ही साथ जो हमने आपको whatsapp group दिया था जो Nirav मकवाना का है, जो खुद एक कलर ब्लाइंड है लेकिन वो पूरे भारत के कलर ब्लाइंड पीपल्स के लिए फाइट कर रहा है, यानी कोर्ट में लड़ रहा है, तो उसकी ताकत आपको बनना है और उसके साथ आपको जुड़ना भी है। उसके whatsapp group का लिंक मैं इससे नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से उससे जुड़ सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिए कि जो लोग जुड़े हुए हैं या फिर जो लोग जुड़ेंगे उससे, कि वहाँ पर अननेसेसरी कोई भी पोस्ट ना करें। जो भी पोस्ट हो बहुत ऑथेंटिक हो, बहुत इंपॉर्टेंट हो। और जो ग्रुप बना है वो इसलिए बना है जिससे आप एक मंच पर एक साथ इकट्ठे हो, लेकिन जनरल टॉक अगर उस पर करेंगे, नॉर्मल चैटिंग आप उस पर करेंगे, तो इतनी सारी चैटिंग वहाँ इकट्ठी हो जाएगी कि जो इम्पोर्टेंट बात है फिर वो आपसे स्किप हो जाएगी और आप उसे स्क्रॉल अप कर देंगे और फिर वहाँ से वो डिलीट भी हो सकती है। तो इसलिए जहाँ पर इतने इंपॉर्टेंट ग्रुप में आप हैं तो वहाँ पर ख़ास बातों को ही सिर्फ पोस्ट करें, नॉर्मल बातों को वहाँ डिस्कस ना करें। ये जो वेबसाइट का एड्रेस मैंने आपको दिया ये बहुत आसान है, आप इसे गूगल पे जाके सर्च कर सकते हैं। अगर यह आपको प्रॉब्लम लगती है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दे रखा है मैंने, आप वहाँ से भी इस पर जा सकते हैं। सबसे पहला काम आपको यही करना है कि अपने प्रोफेशन से संबंधित आपको केस को ढूंढना है और ढूंढने के बाद उनके जो वर्डिक्ट हैं जो उनको एक बार पढ़ना है, देखना है। अगर वो सेम रहते हैं, अच्छे रहते हैं, तो आपको उसी के आधार पर अपने केस को भी फाइल करना है और मे बी पॉसिबल कि 3 से 4 महीने में आपको भी एक पॉजिटिव जजमेंट मिल जाए। और अगर ये उसमें नहीं है किसी भी तरीके का तो आपको अपने इंडिविजुअल लेवल पर इसकी फ़ाइट करनी है और ये फ़ाइट कोई आसान नहीं है, ये काफ़ी मुश्किल और लंबी भी हो सकती है। लेकिन फिर भी आपको अपने हक के लिए लड़ाई ज़रूर लड़नी है और Nirav के साथ में ज़रूर जुड़ना है, जिससे कि सबके साथ में जो आज तक हुआ है और जो आने वाले फ्यूचर में है कम से कम उसमें सुधार आए और गवर्नमेंट कम से कम इसके लिए आप सभी के लिए कोई ना कोई ऐसा प्रावधान या रूल बनाए जिससे कि अगर आप टेक्निकल लाइन में नहीं जा सकते तो नॉन टेक्निकल या कोई डेस्क जॉब आपको प्रोवाइड कराई जाए जिसमें आप एडजस्ट हो सकते हैं और आपका जीवन आराम से आगे का गुजर सके। तो ये अधिकार आपका है और आपको इसको गवर्नमेंट से ज़रूर मांगना चाहिए। इसमें नेक्स्ट सवाल अब ये आ जाता है कि अगर आप एक कलर ब्लाइंड हैं तो आप अपनी एजुकेशन को किस दिशा में लेकर जाएं, और अगर आपने अपनी एजुकेशन कंप्लीट कर ली है तो फिर अब क्या करें। तो ये दोनों स्थितियां काफ़ी पेचीदा हो जाती हैं। अगर आपकी एजुकेशन कंप्लीट हो चुकी है या फिर आप कंप्लीट करने जा रहे हैं और आपको अब ये पता चलता है कि आप कलर ब्लाइंड हैं, तो इस बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में I hope so discuss करेंगे। Till then keep smiling, stay tuned, see you in next video.